उत्तर प्रदेश के रायबरेली में आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री सोमनाथ भारती पर स्याही फेंकने का मामला प्रकाश में आया है। स्याही फेंकने के बाद मामले ने तूल पकड़ लिया। इसको लेकर जमकर हंगामा भी हुआ। हालाँकि पुलिस ने स्याही फेंकने वाले शख्स को गिरफ़्तार भी कर लिया है। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री सोमनाथ भारती पर आक्रोशित कार्यकर्ताओं ने स्याही फेंकी और मुर्दाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए। बताया जा रहा है कि बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कहा है कि सोमनाथ भारती ने उत्तर प्रदेश की महिलाओं का अपमान किया है। बता दें कि सिंचाई विभाग के डाक बंगले में दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री पर स्याही फेंकी गई है। इसी दौरान बीजेपी कार्यकर्ताओं ने भारती के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। हंगामे के बीच पुलिस के हाथ पैर फूले दिखाई दिए। पुलिस बीच बचाव करती नज़र आई। यहाँ यह भी बता दें कि रायबरेली में पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात समेत सोमनाथ के कई कार्यक्रम थे। सुबह जब वो निकलने को तैयार हुए तो उन्हें पुलिस ने रोक लिया। इसके बाद पुलिस और उनके बीच विवाद होने लगा। इसी बीच एक अज्ञात व्यक्ति ने सोमनाथ भारती पर स्याही फेंक दी और योगी जिंदाबाद के नारे लगाकर भागने लगा, जिसके बाद सोमनाथ भारती भी शख्स के पीछे अब शब्दों का इस्तेमाल करते हुए भागे। पुलिस ने स्याही फेंकने वाले को गिरफ़्तार कर लिया है। इसके बाद अमेठी पुलिस आई और सोमनाथ भारती सहित आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को गिरफ़्तार कर अपने साथ ले आई। आप नेता सोमनाथ भारती ने कहा कि वह अपने कार्यकर्ताओं के साथ शांतिपूर्ण तरीके से मीटिंग करने जा रहा था। तभी यहाँ के थानेदार अतुल सिंह के नेतृत्व में भारी पुलिस बल पहुँचा और रोक लिया गया। उसी समय एक गुंडा वहाँ आया और स्याही फेंक दी। उन्होंने कहा कि उन द्वारा कोई अनैतिक और असंवैधानिक कार्य नहीं किया गया है, लेकिन योगी की पुलिस हम लोगों को रोकने का काम कर रही है। अगर उन्हें डर नहीं है तो पुलिस को आगे क्यों किया जा रहा है? दरअसल केजरीवाल सरकार में कानून मंत्री रहे सोमनाथ भारती ने उत्तर प्रदेश के अस्पतालों में पैदा हो रहे बच्चों को लेकर कुछ ऐसा कहा था जिसको लेकर मामला बढ़ गया। इस बयान के बाद सोमनाथ भारती पर जगदीशपुर थाने में केस दर्ज किया गया। वही बताते चले कि आम आदमी पार्टी विधायक सोमनाथ भारती को विवादित बयान के एक मामले में कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। आप विधायक को न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। गौरतलब है कि सोमवार को यूपी के रायबरेली में एक शख्स ने आम आदमी पार्टी के विधायक और दिल्ली के पूर्व मंत्री सोमनाथ भारती के एक अन्य बयान से नाराज़ होकर उन पर स्याही फेंकी थी। सोमनाथ भारती ने सुल्तानपुर में जो बयान दिया था, उसको लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं में असंतोष था। जब रायबरेली में सुबह गेस्ट हाउस में पुलिस ने उन्हें बाहर जाने से रोका और हंगामे की स्थिति हो गई।
जब नारेबाजी होने लगी तभी किसी ने स्याही सोमनाथ भारती पर फेंक दी। बाद में पता चला कि वह हिंदू युवा वाहिनी का कार्यकर्ता है और योगी आदित्यनाथ पर की गई किसी टिप्पणी से नाराज था। फिलहाल सोमनाथ भारती को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में सुल्तानपुर जेल भेजा गया है। अब 13 तारीख को उनकी जमानत अर्जी पर सुनवाई होगी। आम आदमी पार्टी ने इस हमले का आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लगाया है। सांसद संजय सिंह ने कहा है कि यूपी में योगी सरकार की तानाशाही चरम पर है। इस घटना पर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने यूपी के सीएम पर हमला किया है। केजरीवाल ने ट्वीट कर कहा है कि योगी जी, हमारे विधायक सोमनाथ भारती आपका सरकारी स्कूल देखने जा रहे थे, उन पर स्याही फिकवा दी और फिर उन्हें ही गिरफ्तार कर लिया। आपके स्कूल इतने ज्यादा खराब हैं क्या? कोई आपका स्कूल देखने जाए तो आप इतना डर क्यों जाते हो? स्कूल ठीक कीजिए, नहीं करना आता तो मनीष सिसोदिया से पूछ लीजिए। केजरीवाल ने कहा कि योगी आदित्यनाथ जी, जिन स्कूलों को आपको दिखाने में इतनी शर्म आ रही है, उन स्कूलों में यूपी के हमारे बच्चे पढ़ते हैं। आप यूपी के करोड़ों बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.